गुड मॉर्निंग गर्ल्स पिछले भाग में हमने पढ़ा रिया की डायरी पार्ट छः। इसमें रिया को अपनी नौकरानी की जो लड़की है नीलू, उससे बात करना अच्छा नहीं लगता, पर वो बार बार आकर उससे बात करती है। तो सात जुलाई को भी वह उसके घर आई थी। अब उसके अगले दिन, आठ जुलाई। आज नीलू फिर अपनी माँ के साथ हमारे घर आई। शाम का समय था, मैं अपना गृह कार्य कर रही थी। तभी नीलू ने आकर मुझसे कहा, दीदी, क्या आप मुझे पढ़ाओगी? मैं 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 कैसे? मैंने हिचकिचाकर पूछा। हिचकिचाकर यानी घबराते हुए डर कर कि आखिर वो कैसे पढ़ा सकती है उसे। बस आप मुझे अपनी पुरानी किताबें दे दो। मैं पढ़ना लिखना जानती हूँ। मेरी बस्ती में एक दीदी आती है। उन्होंने मुझे हिंदी वर्णमाला सिखाई थी। वर्णमाला पता है ना सबको? धीरे धीरे शब्द जोड़कर मैं पढ़ भी लेती हूँ। मैं पहले हिचकिचाई, लेकिन उसकी पढ़ने की तीव्र इच्छा को देखकर मैंने अपनी पुरानी किताबें उसे दे दी। साथ ही यह कोशिश भी की कि मेरा हाथ उसके हाथ से न छू न जाए। उन किताबों को पाकर नीलू की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। यानी रिया जब भी उससे बात करती थी या उससे संपर्क करती थी तो उसे हिचकिचाहट होती थी, उसे अच्छा नहीं लगता था क्योंकि नीलू जो थी वो एक गरीब लड़की थी, इसलिए हमेशा एक गंदे कपड़े पहने रहती थी और उसका इस तरह से रहना नीलू को सॉरी रिया को अच्छा नहीं लगता था कि कहीं उसे भी इस गंदी लड़की के साथ रहकर उसके जैसी आदतें न हो जाए या हो सकता है कि उसे कोई बीमारी न लग जाए। पंद्रह जुलाई। आज तेज़ बारिश हो रही थी, मुझे तेज़ बुखार था। पापा मुझे डॉक्टर के पास ले गए थे। उन्होंने बहुत सी दवाइयाँ देते हुए कहा था, जल्दी ठीक हो जाओगी। घर लौटकर मैं खिड़की से काले घुमड़ते बादलों को देख रही थी। कि तभी नीलू ने कमरे में प्रवेश किया। क्या हुआ दीदी? बीमार हो? हाँ और क्या, तभी तो लेटी हूँ, मैंने मुँह बनाते हुए जवाब दिया। यानी रिया को उसका आना अच्छा नहीं लगा। नीलू सहम गई और थोड़ी देर चुपचाप वहीं खड़ी रही। मैंने उसकी तरफ़ से नज़रें हटा ली और आकाश की ओर देखने लगी, जहाँ से नन्ही नन्ही बारिश की बूंदें छलक रही थी। नीलू भी कमरे में बाहर, कमरे से बाहर चली गई। इधर पापा और नितेश किसी काम से बाहर गए हुए थे। मैं सोने की कोशिश करने लगी। दोपहर के समय मम्मी खिचड़ी लेकर मेरे कमरे में आई और बोली, रिया, दवाई खाने का समय हो रहा है, पहले खिचड़ी खा लो। तभी अचानक उसके उनके हाथ पांव फूल गए और उनके हाथ से प्लेट छूट गई। हाथ पांव फूलना यानी घबरा जाना। मैंने देखा कि मम्मी डर से पीली पड़, पड़ी हुई थी और एक ही जगह अपनी आंखें गड़ाए हुए देख रही थी। मैंने भी इस तरफ, उस तरफ नज़रें घुमाई तो देखा एक सांप फन उठाए मेरे बिस्तर के पास बैठा था। उसे देखकर डर के मारे मेरी भी घिग्गी बंध गई, यानी डर के मारे बुरा हाल हो गया। तभी नीलू ने कमरे में प्रवेश किया और पास ही पड़े तौलिए को उठाकर सांप के फन के ऊपर डाल दिया और जोर जोर से आसपास के लोगों को आवाज़ें लगाने लगी, सांप सांप, बचाओ बचाओ। उसी समय एक सपेरा सांप को ढूंढता हुआ वहां आया। आवाज़ सुनकर वह तुरंत रिया के कमरे में आया और सांप को पकड़कर ले गया। नीलू की बहादुरी पर सभी तालियां बजा रहे थे। मैं कांपते कदमों से नीलू के पास पहुंची और उसको गले लगा लिया। तो देखा, अब तक रिया जो उससे चिढ़ती थी या उससे हमेशा कन्नी काटती रहती थी, यानी उससे बचने की कोशिश करती रहती थी, आज उसने उसको गले लगा लिया। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। आज नीलू की बहादुरी ने गंदगी और बदबू से ऊपर उसकी आत्मा की शुद्धता से मुझे मिला दिया। तो जो नीलू गंदी रहती थी, उस, उसका मन कहीं साफ था और इसी वजह से उसने रिया की जान बचा दी बचा दी। तो वह साहसी भी थी, तो उसने अपने अदम्य साहस के चलते रिया की जान बचाई। शब्दार्थ पढ़िए और याद कीजिए। मौखिक प्रश्नोत्तर। यह पाठ किस शैली में लिखा गया है? यह पाठ डायरी शैली में लिखा गया है। रिया कहाँ से लौट रही थी? रिया अपने स्कूल से घर लौट रही थी। रिया ने सड़क के किनारे किसे देखा? रिया ने सड़क के किनारे उसकी ही हम उम्र एक लड़की नीलू को देखा जो वहां बैठकर पत्थरों से खेल रही थी। नीलू कौन थी <clears throat> और उसके पैरों में क्या हुआ था? नीलू रिया की नौकरानी कमला की बेटी थी। उसके एक पैर में पोलियो हो गया था। तो गर्ल्स, मैंने इसके लिखित प्रश्नोत्तर आपको असाइनमेंट में भेज दिए हैं। आपको प्रश्नोत्तर लिखने हैं और याद करने हैं, साथ ही पाठ को दो बार पढ़कर समझना है। Thank you girls.